हेलो दोस्तों, welcome to DSD cars. और आज के वीडियो में आपके सामने है the all new Nissan Magnite 2020, जिसका कि XL वैरिएंट जो कि नॉन टर्बो में है, आप लोगों के सामने है। और आज के वीडियो में इसी गाड़ी के प्राइस, फीचर वगैरह की बात करेंगे। और इस गाड़ी के रिव्यू के लिए मैं आया हूं नियो निसान नोएडा पे, जिन्होंने कि सबसे पहले नॉन टर्बो इंजन यानी कि XL वैरिएंट को अपने यहाँ मंगाया है। तो ये बहुत बड़ी बात है इस शोरूम की। आप भी यहाँ जा सकते हैं, गाड़ी देख सकते हैं, टेस्ट ड्राइव ले सकते हैं और अपनी गाड़ी बुक कर सकते हैं। तो सबसे पहले बात करें फ्रंट से, तो फ्रंट आप देख सकते हैं कि जो फ्रंट में ग्रिल है वो क्रोम फिनिश के साथ में आपको मिल जाती है। नीचे सिल्वर कलर की स्किड प्लेट, फोग लैंप इस वेरिएंट में नहीं मिलते हैं। जो डीआरएल्स हैं वो भी इस वेरिएंट में नहीं मिलते हैं, उसके जगह पे आपको क्रोम फिनिश दी गई है। हेलोजन हेडलैम्प्स दिए गए हैं और टर्न इंडिकेटर उनके आगे की तरफ में प्लेस किए गए हैं। तो ये है ओवरऑल फ्रंट लुक जो कि XL वैरिएंट में आपको मिलने वाली है। बहुत ज़्यादा आपको टॉप मॉडल से अलग नहीं मिलेगी। बात करें इस गाड़ी के साइड प्रोफाइल के बारे में, तो साइड में आपको 16 इंच के ब्लैक कलर के स्टील रिम मिल जाते हैं। उसके ऊपर काफ़ी स्टाइलिश व्हील कैप दिया गया है और ब्लैक कलर की बॉडी किट का यूज किया गया है जो कि व्हील आर्क के ऊपर से होते हुए साइड में पीछे तक जाती है और जो काफ़ी प्रोटेक्टिव साबित होती है साइड स्क्रैच वगैरह के लिए। 205 mm की ग्राउंड क्लियरेंस आपको मिल जाती है गाड़ी में। बॉडी कलर में डोर हैंडल्स दिए गए हैं और जो ओ आर वी एम्स हैं वो ब्लैक कलर के साथ में दिए गए और टर्न इंडिकेटर उन्हीं के ऊपर प्लेस किए गए हैं। साइड में ओ आर वी एम के थोड़ा सा आगे nissan magnite की बैजिंग दी गई है और जो ओ आर वी एम्स हैं वो बहुत ही अच्छे लगते हैं और उनके ऊपर टर्न इंडिकेटर्स और भी अच्छे लगते हैं। और सेकंड बेस में इतनी सारी चीज़ें आपको मिल रही है। ए पिलर ब्लैकआउट किया गया है, बी पिलर और सी पिलर भी ब्लैकआउट किए गए हैं जो कि काफ़ी अच्छी कंट्रास्ट लुक दे देते हैं गाड़ी को। ये 50 के जी लोड बियरिंग स्ट्रेंथ के साथ में आपको फंक्शनल रूफ रेल्स दी गई हैं और ये देख सकते हैं गाड़ी की छत। तो बहुत ही अच्छी गाड़ी है और जो गाड़ी का लुक है वो भाई जमता है एकदम से और देखते ही आपको पसंद आने वाली गाड़ी है ये। और जो XL वैरिएंट है वो आपको टर्बो, नॉन टर्बो और सीवीटी तीनों ही ऑप्शन के साथ में मिलता है। ये आपके सामने नॉन टर्बो सबसे नीचे वाला वेरिएंट है। और कई बार तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि जो साइड में व्हील कैप्स हैं वो एलोय व्हील तो नहीं है, क्योंकि उनकी लुक भी काफ़ी अच्छी लगती है, ब्लैक और सिल्वर का कॉम्बिनेशन। बात करें रियर की, तो ये रियर लुक है गाड़ी की। आप देख सकते हैं कि पीछे सिल्वर कलर का कॉम्बिनेशन ब्लैक कलर के साथ में आपको मिल जाता है। रिफ्लेक्टर्स, पार्किंग सेंसर्स पीछे दिए गए हैं। magnite की बैजिंग, निसान का लोगो, हेलोजन टेल लैंप्स मिल जाते हैं आपको। बहुत ही अच्छी शेप में स्प्लिट हेलोजन टेल लैंप्स इस गाड़ी में दिए गए हैं जो कि बहुत ही अच्छी लुक गाड़ी में एड ऑन कर देते हैं। Rear wiper, rear defogger, high mount stop lamp और पावर एंटीना छत पे दिया गया है और काफ़ी स्पोर्टी लुक में आपको रियर स्पॉइलर भी दिया गया गाड़ी में। बात करें बूट स्पेस की, तो इस गाड़ी में 336 लीटर का जो बूट स्पेस है वो मिल जाता है। तो ठीक ठाक बूट स्पेस आप मान सकते हैं एक सब 4 मीटर कॉम्पैक्ट एसयूवी के हिसाब से। और यहाँ बूट फ्लोर के नीचे आपको मिलता है 15 इंच का स्पेयर व्हील जो कि रेडी स्टोन में आपको मिलता है। और जो व्हील है वो 1 इंच छोटा ही मिलता है, क्योंकि मोस्टली गाड़ियों में आजकल छोटे व्हील्स ही आपको मिलते हैं। और इसके बीच में आपके जो औजार पाने वगैरह हैं वो आप आसानी से रख सकते हैं।
काफ़ी सारा स्पेस आपको बूट में मिल जाता है तो बूट स्पेस में कोई इश्यू इस गाड़ी में आपको नहीं होने वाला है। बहुत बड़ा भी नहीं है तो बहुत छोटा बूट स्पेस भी आपको नहीं मिलेगा। तो ये है ओवरऑल लुक गाड़ी की। अब देखने में तो भाई साहब टॉप मॉडल से कम नहीं लगती है, क्योंकि बहुत ज़्यादा कोई फ़र्क है ही नहीं। आप विजुअली कोई फ़र्क आप नहीं बता सकते हैं टॉप मॉडल में और इसमें। बाकी क्रोम फिनिश वगैरह का जो फ़र्क है वो आप बाद में भी एड ऑन करा सकते हैं। एबीएस ईबीडी के साथ में काफ़ी अच्छी ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाती है गाड़ी में। पीछे ड्रम ब्रेक और आगे डिस्क ब्रेक गाड़ी में दिए गए हैं। ये साइड लुक आप बहुत अच्छे से देख सकते हैं गाड़ी की। तो गाड़ी जो खड़ी हुई है वो बहुत जमती है भाई, और जब चलेगी रोड पे तो भी डेफिनेट जमेगी। और आप लोग जो कि XL वैरिएंट ले रहे हैं वो आप देख लो कि क्या कुछ इस गाड़ी में मिल रहा है। बात करें इंटीरियर की तो चारों ही पावर विंडोज दी गई है, पावर एडजस्टेबल और ऑटो फोल्डेबल ORVMs दिए गए हैं। Driver window one touch up down के साथ में दी गई है, सिल्वर फिनिश के साथ में डोर हैंडल्स और यहाँ लाइट वगैरह के कंट्रोल दिए गए हैं। ड्राइवर के राइट साइड में ये चाबी लगाने की आप जगह देख सकते हैं। और ये है डैशबोर्ड की लुक इस गाड़ी की। बहुत ही अच्छा इंटीरियर डुअल टोन में आपको मिलने वाला है। दरवाजों पे भी डुअल टोन इंटीरियर आपको मिलता है और जो सिल्वर फिनिश का यूज़ है वो काफ़ी ज़्यादा किया गया है, जो कि एक कंट्रास्ट और बहुत ही अच्छी लुक गाड़ी को दे देता है। तो ओवरऑल जो लुक की बात करूं तो भाई बहुत ही ज़बरदस्त लुक आपको मिल जाती है गाड़ी की। बात करें ड्राइवर सीट की तो हाइट एडजस्ट का ऑप्शन इस वेरिएंट में आपको नहीं दिया गया है। फैब्रिक सीट्स मिलती है, एडजस्टेबल हेडरेस्ट के साथ में सीट्स दी गई हैं। तो भाई जैसा कि आप देख सकते हो XL वैरिएंट में भी ज़बरदस्त इंटीरियर आपको मिलने वाला है। किसी चीज़ की कोई कमी आपको महसूस नहीं होगी ज़्यादा। ये डुअल टोन डैशबोर्ड आप देख सकते हैं और जो डैशबोर्ड की क्वालिटी है वो भी काफ़ी अच्छी आपको मिलती है। काफ़ी बड़ा ग्लव बॉक्स कंपार्टमेंट आपको मिल जाता है। बात करें चाबी की तो रिमोट कंट्रोल चाबी आपको मिल जाती है लॉक और अनलॉक के बटन के साथ में, तो ये भी काफ़ी अच्छी बात है। सेंटर लॉकिंग भी आपको मिल जाती है और आपको बाहर से लगवाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो एमआईडी मीटर की बात कर लेते हैं तो आपके सामने है फुल्ली डिजिटल एमआईडी मीटर इस गाड़ी का, जिसमें कि स्पीडोमीटर, आरपीएम मीटर सब कुछ आपको डिजिटल ही दिखने वाला है। और जो लुक है वो टॉप वेरिएंट से थोड़ी सी अलग इसकी एमआईडी मीटर की आपको मिलेगी, लेकिन काफ़ी अच्छी लुक जो एमआईडी मीटर की मिल जाती है और फंक्शंस भी काफ़ी ज़्यादा आपको मिलते हैं। बात करें स्टीरियो की तो टू डिन का इंडेस म्यूजिक सिस्टम इस गाड़ी में आपको मिल जाता है, यूएसबी और ऑक्स कंपेटेबिलिटी के साथ में। चार स्पीकर और दो ट्विटर भी आपको मिल जाते हैं, तो काफ़ी अच्छा साउंड सिस्टम मिलने वाला है गाड़ी में। ये सभी कंट्रोल्स आपको यहाँ डैशबोर्ड पे दिए गए हैं। लॉक अनलॉक के बटन भी आपको यहाँ मिल जाते हैं। ऑटो क्लाइमेट कंट्रोल आपको मिल जाता है गाड़ी में, उसके भी बटन यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। और सभी बटन्स जो राउंड शेप में बटन्स आप देख रहे हैं उन पे सभी डिजिटल इन्फॉर्मेशंस आपको मिल जाती हैं। हर बटन पे डिजिटल स्क्रीन दी गई है छोटी सी। सेंटर कंसोल के कंट्रोल वगैरह के नीचे आप अपना फ़ोन रख सकते हैं। नीचे 12 वोल्ट का एसेसरी आउटलेट आपको मिल जाता है। सिल्वर फिनिश के साथ में gear knob, five speed manual transmission के साथ में ये गाड़ी आती है। और गियर लीवर के चारों तरफ भी सिल्वर फिनिश का यूज़ किया गया है। दो कप होल्डर्स दिए गए हैं और पीछे भी आप छोटा मोटा सामान रख सकते हैं, यहाँ एक बोतल रख सकते हैं।
तो आपको काफ़ी स्पेस इस गाड़ी में मिल जाता है। स्टीयरिंग पे आपको क्रूज कंट्रोल्स नहीं मिलते हैं, लेकिन साउंड कंट्रोल्स आपको स्टीयरिंग पे मिल जाते हैं। सिल्वर फिनिश के साथ में काफ़ी अच्छी स्टीयरिंग की लुक मिलती है। डुअल कैबिन लाइट्स आपको मिल जाती है फ्रंट में भी और सेंटर में भी, और यहाँ भी आपको दो लाइटों के ऑप्शन मिल जाते हैं। वैनिटी मिरर मिल जाता है को ड्राइवर वाले सनवाइजर के ऊपर, लेकिन ड्राइवर वाले सनवाइजर के ऊपर वैनिटी मिरर नहीं दिया गया है। यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल के लिए सेंसर दिया गया है और यहाँ पे छोटा सा आपको माइक्रोफोन मिल जाता है ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी वगैरह पे बात करने के लिए। तो ये है ओवरऑल लुक इस गाड़ी की। भाई बहुत ही अच्छी ज़बरदस्त गाड़ी है और जो भाई XL वैरिएंट ले रहे हैं उनको अभी से कॉन्ग्रेचुलेसन्स मैं बोलना चाहूँगा। स्टीयरिंग को आप टिल्ट एडजस्ट कर सकते हैं, टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट आपको स्टीयरिंग में नहीं मिलेगी। अब चलते हैं इस गाड़ी के रियर की तरफ। तो रियर दरवाजे पे आप देख सकते हो कि डुअल टोन में आपको इंटीरियर मिलने वाला है। पावर विंडो के कंट्रोल, सिल्वर फिनिश के साथ में door handle, speaker, bottle holder सब कुछ दरवाजे पे दिया गया है। और ये है इस गाड़ी की रियर सिटिंग, जो कि आप सब जानते हैं कि काफ़ी स्पेशियस है, क्योंकि जो गाड़ी के स्पेक्स वगैरह हैं वो टॉप मॉडल के जैसे ही हैं और जो स्पेसिंग है वो ऊपर नीचे नहीं होनी है। एडजस्टेबल हेडरेस्ट दिए गए हैं पीछे सीट पे भी, लेकिन सेंटर आर्मरेस्ट और कप होल्डर्स इस वेरिएंट में नहीं दिए गए हैं। तो ये है ओवरऑल लुक। अब चलते हैं एक बार बैठ के देख लेते हैं कि गाड़ी में स्पेस कितना क्या मिलता है। तो स्पेस भी आपको काफ़ी अच्छा मिल जाता है। आप देख सकते हैं कि ठीक ठाक स्पेस मिलता है। चार उंगलियां आप मेरे पैरों के आगे देख सकते हैं सीट के बीच में, क्योंकि सीट में एक शेप दी गई है, उससे जो स्पेस है वो काफ़ी ज़्यादा मिल जाता है गाड़ी के अंदर। और जो बम्प है सेंटर में वो भी ऊंचा नहीं है, उसकी वजह से जो तीसरा बंदा है बीच में बैठने वाला वो भी आराम से बैठ सकता है। तो भाई स्पेस में भी कोई इश्यू आपको नहीं होने वाला है। ये सेंटर लाइट आप देख सकते हैं हेलोजन में यहाँ दी गई है। फोल्डेबल ग्रैब हैंडल्स भी दिए गए हैं दरवाज़ों पे, तो फोल्डेबल ग्रैब हैंडल्स बाकी सब कुछ मिल रहा है गाड़ी में, ऐसा कुछ नहीं है। रियर पार्सल ट्रे भी आपको गाड़ी में मिल रही है, तो ऐसा कुछ नहीं है कि आपको लगवाना पड़ेगा या आप और इसको ज़्यादा बढ़ाना चाहते हैं इंटीरियर exterior को, तो कुछ भी आप लगवा सकते हैं। अब बात करते हैं गाड़ी के इंजन की। तो ये गाड़ी नौ सौ निन्यानवे सी सी, इकहत्तर बी एच पी, छियानवे एन एम टॉर्क और अट्ठारह पॉइंट पिछहत्तर किलोमीटर पर लीटर के एवरेज के साथ आती है। इस गाड़ी में three cylinder one litre M P F I natural aspirated petrol engine use किया गया है। डी ओ एच सी में ये इंजन आता है और इस गाड़ी को कितनी पावर देता है ये हम गाड़ी चलाएंगे तब देखेंगे। और ये आप सुन सकते हैं गाड़ी के इंजन की आवाज़। तो ठीक ठाक इंजन आवाज़ कर रहा है और ऐसा नहीं है कि इंजन हिल रहा है या वाइब्रेट कर रहा है, तो मुझे तो ऐसा नहीं लगता, लेकिन अगर पॉसिबल हुआ तो वाइब्रेशन टेस्ट भी आपके लिए ज़रूर करेंगे। तो इस गाड़ी की कीमत की बात कर लेते हैं तो गाड़ी के एक शोरूम जो कीमत है वो है पाँच लाख निन्यानवे हज़ार और जो ऑन रोड कीमत है वो है छः लाख इकसठ हज़ार रुपये तक। और ये प्राइसेस मैं गुड़गांवा के बता रहा हूँ, बाकी सिटी टू सिटी और state to state prices vary कर सकते हैं। आप अपने यहाँ ज़रूर चेक कर लें कि कितने के प्राइसेस हैं। तो भाई ये था आज का छोटा सा वीडियो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मुझे अपना सपोर्ट देते रहना। वीडियो को एंड तक देखने के लिए thank you दोस्तों।